नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे धमाकेदार डिविडेंड अनाउंस किया है, वो भी पूरे चालीस परसेंट का। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, फाइनेंशियल्स की, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, एंड साथ ही साथ में बताऊंगा इसी डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा स्टॉक जिसने अभी धमाकेदार डिविडेंड अनाउंस किया है, वो भी पूरे चालीस परसेंट का। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन मंथ के अंदर में स्टॉक ने thirteen point eight nine percent के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि काफी अच्छे हैं। एंड वहीं अगर हम बात करें वन डे की, तो वन डे के अंदर में स्टॉक seven point one five percent up था। एंड करंटली जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है four hundred and forty eight point five five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी की परफॉर्मेंस की। जो स्टॉक की परफॉर्मेंस है उसका जो 52 वीक लो है वो थ्री हंड्रेड थर्टी फोर रुपीज़ का है, एंड वहीं जो 52 वीक हाई है वो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ का है। तो स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक हाई की तरफ में मूव कर रहा है, जो कि हमें ये बताता है कि जो स्टॉक है अभी एक अपवर्ड ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो इस कंपनी की जो मार्केट कैप है वो सिक्स हंड्रेड एटी फोर करोड़ की है। वहीं अगर हम बात करें इसके पीई रेशियो की तो फिफ्टीन पॉइंट टू एट का है, जो कि काफ़ी अच्छा है। पीबी रेशियो टू पॉइंट सिक्स सिक्स का, इंडस्ट्री पी ट्वेंटी टू पॉइंट जीरो one का है। डेट टू इक्विटी रेशियो सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो टू का है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो ये भी अच्छी है, सिक्सटीन पॉइंट थ्री एट की है। ईपीएस ट्वेंटी सेवन पॉइंट थ्री नाइन का है। डिविडेंड यील्ड इस कंपनी की टू पॉइंट वन फाइव परसेंट की है, जिसका मतलब कंपनी यहाँ पे काफ़ी अच्छा डिविडेंड भी देती है। बुक वैल्यू की बात करें तो स्टॉक की one hundred and sixty four point seven four rupees की है एंड जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे टेन रुपीज़ की है। ये तो हो गई फंडामेंटल्स की बात। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस कंपनी के रेवेन्यू की टू थाउजेंड एटीन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक के डेटा की। तो टू थाउजेंड एटीन के अंदर कंपनी का जो रेवेन्यू था वो वन हंड्रेड सेवेंटी फोर करोड़ का था एंड टू थाउजेंड एटीन के बाद से लगातार बढ़ता जा रहा है एंड करंट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर में ये टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स करोड़ पे आ चुका है। आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के प्रॉफिट की। तो टू थाउजेंड एटीन में प्रॉफिट था थर्टी वन करोड़ का एंड टू थाउजेंड ट्वेंटी तक ये लगातार घटता चला गया एंड टू थाउजेंड ट्वेंटी के अंदर में ट्वेंटी सिक्स करोड़ पे आ गया था, बट टू थाउजेंड ट्वेंटी के बाद से लगातार बढ़ता जा रहा है एंड करंट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर में फोर्टी करोड़ पे आ चुका है। आइए बात कर लेते हैं अब इस कंपनी की नेटवर्थ की। तो टू थाउजेंड एटीन में इसकी नेटवर्थ वन हंड्रेड एटी टू करोड़ की थी एंड टू थाउजेंड एटीन के बाद से लगातार बढ़ती जा रही है एंड करंट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर में टू हंड्रेड फिफ्टी सेवन करोड़ पे आ चुकी है।
तो ऑल ओवर कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे दिसंबर 2021 के पैटर्न्स की, देन उसे हम लोग कंपेयर करेंगे दिसंबर 2022 से। तो दिसंबर 2021 के अंदर में प्रमोटर्स के पास कंपनी का 51.78% का स्टेक था, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 33.56% का, म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 7.64% का स्टेक था, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में 7.02% का स्टेक था एंड अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में यहाँ पे 0% का स्टेक था। आइए अब इसे कंपेयर करते हैं दिसंबर 2022 से। तो जो प्रमोटर्स की करंट होल्डिंग है वो एक्जैक्टली सेम है 51.78% की। रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करें तो इनकी होल्डिंग 37.16% पे आ चुकी है, अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 4% से इंक्रीज हो चुकी है। म्यूचुअल फंड हाउसेस की बात करें तो इनकी होल्डिंग अभी करंटली 5.83% की है, अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 1.9% के आसपास की जो है सेलिंग करी है म्यूचुअल फंड हाउसेस ने। वहीं अगर हम बात करें फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की तो इनकी होल्डिंग 5.23% पे आ चुकी है, अप्रॉक्सीमेटली 1.9% के आसपास की सेलिंग इन्होंने भी करी है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने। एंड अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग अभी भी 0% की है। तो in short mutual funds and foreign institutions ने थोड़ी थोड़ी सेलिंग करी है एंड वही जो सेल हुआ था स्टॉक्स वो रिटेल इन्वेस्टर्स ने परचेज कर लिया है। तो all over share holding patterns काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है control print limited and company का जो एनएसई कोड है वो है C O N T R O L P R. And वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो आप लोग देख सकते हो कंपनी ने यहाँ पे 40% का डिविडेंड अनाउंस किया अपनी फेस वैल्यू से, जो कि फोर रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से बनता है। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्ड ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि थर्ड ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए जो कि फोर रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से है, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि थर्ड ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.